हेलो दोस्तों, आपने कभी टमाटर के ऊपर इस तरह से दूध डाला है? टमाटर के ऊपर इस तरह से दूध डालने से हो जाएगा कमाल। जो कमाल होगा आप भी हैरान हो जाएंगे, आपके हजार हजार रुपया खर्च होने से बच जाएगा। तो चलिए क्यों हम टमाटर के ऊपर दूध डालेंगे देख लेते हैं। जो चीज़ हमें चाहिए वो है संतरा, आप चाहे तो नींबू यूज़ कर सकते हैं और है कोलगेट। तो चलिए हम देख लेते हैं क्यों हम ये चीज़ अप्लाई करेंगे और कहाँ पर अप्लाई करेंगे। पहले क्या करेंगे, संतरे को इस तरह से बीच में से काट लगा लेंगे। पहले क्या करना होगा, मैंने यहाँ पर ले लिया है एक कटोरी। कटोरी के अंदर डाल रही हूँ चार चम्मच के करीब दूध। मैंने यहाँ पर कच्चा दूध लिया है, यहाँ पर आपको कच्चा दूध ही यूज़ करना होगा तो बहुत ही अच्छा होगा। उबला हुआ दूध यहाँ पर मत लीजिएगा। इसके अंदर डाल रही हूँ संतरा, आप चाहे तो नींबू भी यूज़ कर सकते हैं। दो चम्मच के करीब संतरे का जो जूस है ना, इसके डाल देंगे। संतरे का जूस डालने से क्या होगा, हमारा जो दूध है ना फटने शुरू हो जाएगा। जब भी हम पनीर बनाते हैं ना, दूध फट जाता है और पनीर पनीर जो है ना बहुत ही ज़्यादा भरपूर मात्रा में उसके अंदर प्रोटीन होता है। तो ये जो हम बना रहे हैं ना, ये एकदम से बहुत ही ज़्यादा लाजवाब होने वाला है। ये चीज़ अच्छे तरीके से संतरे के जूस के साथ दूध को मिला लेंगे। मैंने ले लिया है एक टमाटर, एक लाल देखकर टमाटर आप ज़रूर लीजिएगा। फिर क्या करेंगे, इस तरह से टमाटर को मैं हाफ कर लिया है। फिर एक बर्तन ले लेंगे और यहाँ पर मैंने ले लिया है एक ग्रेटर। ग्रेटर की मदद से अच्छे तरीके से टमाटर को हम ग्रेट कर लेंगे। आधा टमाटर ही से हमारा कम बन जाएगा। देखिए अच्छे तरीके से ग्रेट करने के बाद ना जो टमाटर है यहाँ पर तो बीज है इसके अंदर, इसलिए इसको छन्नी से पहले हम छान लेंगे। यहाँ पर हमें चाहिए टमाटर का जूस। टमाटर में होता है भरपूर मात्रा में विटामिन सी और इसके अंदर होता है बहुत सारे मिनरल्स, एंटीऑक्सीडेंट। अच्छे तरीके से दूध के साथ टमाटर का जूस मिलाने के बाद इसके अंदर डाल रही हूँ एक चम्मच के करीब गेहूं का आटा और आधा चम्मच के करीब कोलगेट। फिर क्या करेंगे, अच्छे तरीके से मिला लेंगे सारे चीज़ों को। इस तरह से मिलाने से ना एक क्रीम जैसा पेस्ट हमारा बनके तैयार हो जाएगा, जो हमारा हज़ार हज़ार रुपया खर्च होने से बचा सकता है। इसके अंदर और एक चीज़ हमें ऐड करना होगा। देखिए अच्छे तरीके से मिक्स करने के बाद मैंने यहाँ पर ले लिया है कोकोनट ऑयल। थोड़ा सा आप कोकोनट ऑयल यहाँ पर ज़रूर अप्लाई कीजिएगा, नहीं तो आमंड ऑयल यूज़ कीजिएगा। फिर हमारा जो मिश्रण है एकदम से तैयार हो गया है। इसको हम क्या करेंगे, चलिए देख लेते हैं। हमारे त्वचा पर हम अप्लाई करेंगे। हम क्या करते हैं, महंगा महंगा पार्लर जाकर facial कराते हैं। कई बार शादी में जाना हो या पार्टी में जाना हो, हमारे त्वचा एकदम से काला हो रहा है, देखने में बहुत ही ज़्यादा बुरा लगता है। अगर हम घर के चीज़ों से ही ये पैक बनाकर तैयार कर लेंगे, चेहरे पर, हाथों पर कई बार भी लगाए आप ना, आपका पाँच मिनट में रिजल्ट मिलेगा इतना अच्छा, आप भी हैरान हो जाएंगे देखकर। अच्छे तरीके से लगाने के बाद पाँच मिनट के लिए इसको सूख जाने देंगे। फिर पाँच मिनट बाद देख सकते हैं थोड़ा सा सूख गया है। आप क्या करेंगे, हाथों में थोड़ा सा पानी लेकर गीला कर लेंगे। फिर हाथों की मदद से हल्का हल्का करके मसाज करेंगे। इससे जो हमारा डेड स्किन है वो भी रिमूव हो जाएगा और त्वचा पर एक शाइन चला आएगा, एकदम से glow करने लगेगा और हमारा त्वचा भी गोरा हो जाएगा। अच्छे तरीके से इस तरह से मैं एक मिनट के लिए मसाज करने के बाद मुंह धोकर भी दिखा रही हूँ। देखिए मैं साफ पानी से मुंह को अच्छे तरीके से धो लिया है। देख सकते हैं मेरे चेहरे पर एक शाइन चला आया है, एक नेचुरल glow चला आया है। घर में चीज़ जो मौजूद है उससे ही आप इतना अच्छा रिजल्ट पा सकते हैं। अच्छे लगे तो लाइक।